हाई फ्रेंड वेलकम तो माई चैनल इसके सोनुट टेक वर्ल्ड कैसे हैं फ्रेंड उमीद है मस्त होंगे ब्यास्त होंगे फ्रेंड आप सब यहाँ पर देख पा रहा है यह जेपी उनिफरसिटी छपरा थोरा इंतिजार का मजा लीजिए फ्रेंड आप यहाँ पर देख सकते हैं जेपी उनिवर्सिटी को परिछा की चिंता नहीं है एक ऐसा कारे करने जा रहा है जिसे छात्रों को बहुत ही अनन्द आने वाला है चलिए मैं इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको पूरी डिटल में बताने की कोशिस करता हूँ फ्रेंड आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जेपरकास विश्विद्याले के परसासनिक भौन में लगे फबारे को सुक्रबार को कुलपती पुर्फेसर फालक अर्ली ने देखा उन्होंने फबारे का पानी समय समय पर बदलने एम लाइट लगा कर सुंदरी करने का निर्दे से दिया है फिर आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं कि जेपी उनिवर्सिटी में जो फबारा था उसको अब चालू कर दिया गया है उसमें लाइट लगाने की यूजना बन रही है इसलिए मैं आपको बताया कि आपको फायदा होने वाला है क्योंकि आप सभी को मालूम है कि अगर आप जेपी उनिवर्सिटी में पढ़ रहा है तो आपका तो रियाद गरबर होगा ही गरबर होगा तो आपको उनिवर्सिटी में तो जाना ही परेगा अगर जाना परेगा तो वहाँ आप फाबारे का अनंद ले सकते हैं इनको परिछा से कोई मतलब नहीं है परिछा इसमें अपना लाइफ बरबाद कर चुके हैं कम से कम उनको रोजगार तो मिल जाएगा तो इसलिए आप से नवर निविदन है कि इस उनिवर्सिटी को बंद करके आप इसमें कोई कमपनी या कर खाना खोल दीजिए ताकि जो बच्चे अपना भवी से बरबाद कर चुके हैं उसको जाच करे अन्यथा उनिवर्सिटी को बंद करके वहाँ कोई कमपनी या कर खाना खोल दीजिए ताकि बच्चे अपना कम से कम उनिवर्सिटी में तो नहीं, पढ़ाई में तो नहीं, कम से कम उसमें भी तो अपना कैरियर को बना सके तो कुलपती महुदे मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी जिन भी बच्चों का रियल्ट गरबर हुआ है जो भी बच्चे अपले इस उनिवर्सिटी में लाइफ बरबाद कर रहे हैं कहने का मतलब है जिन लोग का रियल्ट किलियर नहीं हो रहा है कितना भी लिख रहे ह कि उन्होंने कितना लिखा है और उनको उसके मुतावित नंबर मिल सके फिर मिलेंगे एक नहीं अनकारी के समथ तब तक के लिए जै हिंद